पूपका हमारे चैनल में स्वागत है क्या होता है मुके संबानी के घर की कच्रे का सुनकर आप भी चौंग जाएंगे सोसल मीडिया पर जो ख़बर लोगों को हैरान कर जाती है तो वो वायरल हो जाती है एक ऐसी ही खबर सोसल मीडिया पर वायरल हो रही है जो आपको हैरान कर सकती है इस खबर में बताया गया है कि मुके संबानी के घर का कच्रा किस चीज में इस्तमाल किया जाता है यूट्यूब से लेकर फेस्बुक पर हर जगہ इस बात की चर्चे है ऐसी एक खबर वाइरल हो रही थी जिसमें मुके संबानी के कच्रे से बनती है घर की विजली, हाँ दोस्तों मुके समाने के घर का नाम भारत के सबसे बड़े घरों में लिया जाता है, 27 मंजला के घर में 600 नोकर रहते हैं जो कि घर की देखबल करते हैं, घर में हर छोटी बड़ी चीज़ों का ध्यार नखना रखा जाता है, हर चीज को स सिस्टेमेटिक बनाने का जिमा नोकरे के हाथ में ही होता है सोसल मीडिया पर उनके घर के कच्रे की बात हो रही है बताया गया है कि उनके घर के कच्रे को किस चीज में इस्तेमाल किया जाता है सुनकर आपको भी हैरानी होगी कि उनके घर के कच्रे से बिजली बनाई जाती है जो उनके घर में यूज होती है कैसी बनती है बिजली बता दे मुक्के जमानी के घर का कच्रा फैका नहीं जाता बलकि उनके उसका इस्तमाल बिजली बनाने में किया जाता है बताया गया है कि उनके घर में एक खास सिस्टम से बिजली से कच्रे से बिजली बनाई जाती है सबसे पहले सुखे और गिले कच्रे को अलग किया जाता है उसके बाद में बिजली बनाई जाती है इतने बड़े घर में सबसे जादा इस्तमाल बिजली का ही होता है जिसके लिए इस चीज़ का इस्तमाल किया गया है उनके घर के खास बाते हैं इस घर में 168 गाड़ी खड़ी करने की जग़े भी है घर पर तीन हेलिपेंट भी मौझूद है घर में स्विमिंग पूल और स्पारूंग भी है घर में ऐसी की जवरत नहीं है पूरे घर का तापमन खुद तेह कर सकते है और मुक्य समाने के पास खुद का एरबस भी है तो दोस्तों इसी प्रकार और भी रोचंग जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सेर और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद